शिक्षा और संस्कार जिंदगी जीने के मूल मंत्र हैं। शिक्षा कभी झुकने नहीं देगी और संस्कार कभी गिरने नहीं देंगे। जीवन में उन सपनों का कोई महत्व नहीं जिनको पूरा करने के लिए अपनों से ही छल करना पड़े। खुद कमाने लगा तो खुद पर चार सिक्के भी ना खर्च कर सका मैं, न जाने मेरे बाप ने क्या सोचकर मुझ पर अपनी सारी दौलत लुटाई होगी। अकेले बैठकर खुद से एक सवाल करें कि आपके मरने के बाद कितने लोगों को फ़र्क पड़ेगा। जिन लोगों को फ़र्क पड़ेगा उतना ख्याल करें, बाकियों को छोड़ दें। आजकल अच्छी नसीहतों का असर शायद इसलिए नहीं होता क्योंकि लिखने वाले और पढ़ने वाले दोनों ये समझते हैं कि ये दूसरों के लिए है। भाई भाई का रिश्ता भगवान ने विपत्ति बांटने के लिए बनाया था, लेकिन अफसोस आज ये सिर्फ संपत्ति बांटने तक सिमट कर रह गया है। कर्ज उतर जाता है, एहसान नहीं उतरता। खुशी जल्दी में थी, रुकी नहीं, गम फुर्सत में थे, ठहर गए। लोगों की नज़रों में वह फ़र्क अब भी नहीं है, पहले मुड़कर देखते थे, अब देखकर मुड़ जाते हैं। आज परछाई से पूछ ही लिया, क्यों चलती हो मेरे साथ? उसने हंस कर कहा, दूसरा कौन है तेरे साथ? मेरा वजूद ही मुझसे शिकायत करता है कि कई दफ़ा कि तू जितना खुश दिखता है उतना रहता क्यों नहीं। करने दो जो मेरी बुराई करते हैं, क्योंकि गिरी हुई हरकत अक्सर गिरे हुए लोग ही करते हैं। तेज वो नहीं होते जो मौके का इंतज़ार करते हैं, बल्कि वो होते हैं जो सही मौके पर वार करते हैं। सब्र करो, कोई नज़रअंदाज कर रहा है तो करने दो, देख कर अनदेखा कर रहा है तो करने दो, बस याद रखना कि वक्त सबका आता है। इंसान के हाथ में सिर्फ कोशिश रखी है, कामयाबी ईश्वर देता है। लोग कहते हैं कि अच्छे दिल वाले हमेशा खुश रहते हैं, पर मेरा ख्याल है कि एक अच्छा दिल लगभग हमेशा ही चोट खाता है, क्योंकि वह दूसरों से बस अच्छे बर्ताव की उम्मीद रखता है। सिर्फ मुस्कुराते रहिए, दुनिया कंफ्यूज रहेगी, ना जाने इसको किस बात का सुख है। किताबें पढ़ पढ़ जग भया, ज्ञानी मिला न कोई, कुछ चेहरे क्या पढ़ लिए, उससे बड़ा ज्ञान ना कोई। आप अगर बेहतरीन इंसान हैं तो अपना व्यवहार सच्चा रखें, शब्द की शब्दावली को हमेशा अच्छा रखें, अपने भीतर के निष्पाप बच्चे को हमेशा ही प्यारा सा बच्चा रखें। नादान है तू क्यों किसी रिश्ते की बेवफाई पर दहाड़े मारकर रोता है। अकेला भेजा था रब ने तुझे ये सिखाने को कि इस मतलबी दुनिया में कोई किसी का नहीं होता है। किसी की बात न करने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ये तो थोड़ा सा नाजुक दिल है मेरा जो रिश्ता खत्म होने को डरता है। अब डर सा लगता है उनसे जो अपना बनाते हैं, कभी ना पूरा होने वाला सपना दिखाते हैं। नादान हैं हम जो उनकी खातिर अपना चैन और सुकून लुटा करके सारे बाजार बिक जाते हैं।
इन आँखों में बसा नमक भी आंसू बनकर बाहर क्यों आता है? क्योंकि ये सिखाता है कि शक्कर से मीठा रिश्ता भी एक दिन इसी नमक की तरह ही आंखों से बहकर ज़िंदगी से बाहर होता है। ना इतराएं अपने अच्छे वक्त पर, ना ही इतराएं अपने अच्छे नसीब पर, क्योंकि समय भी बदल जाता है और नसीब भी बदल जाता है। आसमान पर उड़ने वालों को भी पता नहीं चल पाता कि वो कब ज़मीन पर आ जाता है।